हेलो गईश वुर्कम बैक मैं चनल मेरा नाम है सुभम और आपर मेरे समसारे ट्रेडर पे तोड़ा बहुत बैक्डाउंड नॉइज आ सकता है आज पॉपी से रेकोर्डिंग कर रहा हूं अभी इस पोजिशन पर आगा करते होगे खुबसूरत का एक सस्टेन हो चुका है और इस लेबल पर आप एक सब्सक्राइब तो अगर आप यहां पर ध्रान लगाओगे तो आपको चीज देख वाओगे कि हरेंड पर एक स्टीक जेनरेट हुआ है बॉड़ी उपर की तरह पर एक पॉजिटिव साइन लग रहा है इस पॉजिटिव साइन चार घंडे के चार्ट में दिखा रहा है ताट विंज यह जो टार्गेट है यह टार्गेट इस लेविल के 58 990 और 59 चीज पी 900 के आसपास इसका तार्गेट होने वाला है चार घंडे के चारा आपको इसको बोल्ड करना पढ़ेगा कि लेविल से यह देखिए यह जो candle है यह candle इतने देट तक यह पस एक accumulation page क्रियेट कर रहा था उसके बाद इस level से इस candle से इसको breakout मिला है यह जो candle जो running candle है यह उपर भाग रहा है अगर एक घंटी की चार्ट में अगर मानोगे तो 59,000 के आसपास इसका भी target indicate कर रहा है अगर आप इस पर position बना चुके हो और बनाने वाले हो तो मेरे क्याल से यह पर आप position ले सकते हो इनका जो stop loss होगा तो stop loss last जो low है उसको आप बना सकते हो closing basis candle का low हो है 58,500 तो 58,500 के मात्रण that means यह रवर 200 points के उपर आपको stop loss सकना पड़ेगा अगर आप यह trade लेने के भी ब्लैन करते हो तर्टी मिनिट्स चार्ट भी सेम चीज इंडिकेट कर रहा है जिसका primary level अगर आप मान के चलो तो यह यह से ए गोल जो था इस level से तूटा था तो इसको मैं primary ली एक target आगे बना दू तो इसका भी primary target यह से 100 points के आसपास होता है और हम लोग का जो जो बेसिक target है जो चार घंडे की चार्ट में हम लोग reset कर रहेते हैं तो 59,000 के आसपास तो most probabilities है कि 59,000 से 59,100 तक 59,100 तक इसका target हो जाए let's see, यह मैं बहुत बार repeat कर रहा हूँ कि यह एक घंटी की chart, चार घंटी की chart and 30 minutes के chart की उपर में base करके बोल रहा हूँ तो थोड़ा बहुत आपको patience रखना पड़ेगा करना पड़ सकता है अगर आप यह 250 points के gold का अगर rally चाहते हैं तो तो and secondly, और एक positive sign में दिखा रहा हूँ कि यह से जो lower trend था, इस point से एक point low था मगर इस point से एक point positive था, that means एक positive divergency आया है 30 minutes chart में and एक घंटे की chart में भी आप वही चीज देखा होगे तो बहुत एजिली एक divergence आया है तो let's hope for the best, point three to four percent का target बहुत easy target होगा gold के लिए तो मेरे कहल से आज के दिन rally दे सकता है और next कल के दिन भी rally दे सकता है और भी यहां से 250 और 300 points का that's all for the day, thank you guys for watching the video and stay tuned for new upcoming videos, bye bye